खमा गणी देवी देवी और सज्जनों, मेरा नाम है Shyam Chauhan और मेरे साथ है आज मारुति सुजुकी की K ten V S V X I plus variant. बात करेंगे इसके बारे में और ये जो है ना 2023 का वेरिएंट है, जिसके बारे में आपको क्या नया है, क्या बेहतर है, वो सब आपको हम बताएंगे।
ये है इसकी कुछ चाबी जो कि वही मारुति जो हमेशा से देता है, वही इसके अंदर दो बटन है लॉक अनलॉक के। इसके अंदर चेंज क्या क्या है, इसकी एक तो फ्रंट ग्रिल है जो कि पहले से बेहतर और बड़ी कर दी गई है, और ये जो है ना इसके अंदर ग्लोसी के अंदर नहीं मिलती है, मैट फिनिश के अंदर आपको मिलती है। यह है मारुति का लोगो और ये है इसकी हेडलैम्प जो कि है हेलोजन में, और ये है इसका इंडिकेटर जो कि वो भी हेलोजन में है। हाई बीम लो बीम का यही काम करती है। इसकी जो साइड प्रोफाइल की बात की जाए तो साइड प्रोफाइल में सबसे पहले हम देखते हैं इसके जो टायर्स है वो आपको तेरह इंच के मिलते हैं, और इसका जो स्पेयर व्हील है वो भी आपको तेरह इंच का मिलेगा, और जो नॉर्मल व्हील है वो भी आपको तेरह इंच के ही मिलेंगे। इसके ऊपर आपको ये बहुत ही सुंदर से व्हील कैप दिए गए हैं, जिससे आपको ये एहसास नहीं होगा कि आपने अलॉय व्हील है या व्हील कैप लगाए हुए हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीके से मारुति ने इसे डिज़ाइन किया गया है। ये इसके ओ आर बी एम है जो कि अंदर से मैनुअल एडजस्ट होते हैं, आपको किसी भी प्रकार का कोई इसके लिए बटन नहीं दिया गया है। ये इसकी साइड प्रोफाइल में ये इसका जो है डोर हैंडल है, और पीछे भी डोर हैंडल सेम दिया गया है जो कि पहले भी आता था वैसा ही अभी दिया गया है ना, इसमें कोई कोई खास चेंज नहीं किया गया है। डोर हैंडल जो है इसके बॉडी कलर में ही दिए गए हैं, ना कि अलग से दिए गए हैं, और किसी भी प्रकार की और ऐसे इसके अंदर एक्सेसरीज नहीं लगाई गई है। बैक साइड की बात करें, दो आपको पार्किंग सेंसर मिलते हैं, यहाँ पर आपको मारुति का लोगो मिलता है, अल्टो की बेचिंग मिलती है, और के टेन के इसका जो वेरिएंट है उसके आपको बेचिंग मिलती है। ये आपको हाई हाई स्टॉप लैम्प मिलता है। ये इसकी टेल लैम्प है जो कि हेलोजन में है वही, और ये है इसका बैक लैम्प और ये इसका इंडिकेटर है। आपको किसी भी प्रकार का वाइपर, डिफोगर या आपको इस पर एंटीना नहीं मिलता है। बूट स्पेस की बात की जाए तो बूट स्पेस इसका मैनुअली खुलेगा। ये इसकी जो चाबी है इससे आपको इसके बूट स्पेस को आप ओपन कर सकते हो। बूट स्पेस को ओपन करने के लिए आपको चाबी लगानी पड़ेगी। और बूट स्पेस की बात की जाए तो बहुत ही सफिशेंट है। ये इसकी पार्सल ट्रे है। बूट स्पेस की बात की जाए तो ऊपर से भी कवर पूरी तरीके से कवर दिया गया है। बूट स्पेस के अंदर की बात करें तो पूरी तरीके से आपको कवर्ड मिलता है, ना कि ऐसी किसी भी प्रकार की आपको ओपनिंग मिलती है। स्पेयर व्हील की बात करें तो स्पेयर व्हील भी आपको बिल्कुल हाँ तेरह इंच का ही मिलता है, ये क्योंकि टॉप मॉडल है इसलिए। और बूट्स लिफ्ट की बात की जाए तो ये आपको कम से कम इतनी मिलती है। आ, हो सकता है आपको थोड़ी परेशानी हो, लेकिन क्योंकि ये पर मिड रेंज कार्स में आपको इसी प्रकार से दिया जाता है। बात कर लेते हैं इसके बैक रियर सीट की, रियर सीट कंफर्ट की। रियर सीट के लिए आपको मैं बताता हूँ, आपके ये डोर इसको खोलो। और डोर ट्रिम की बात की जाए तो आ, प्लास्टिक की बात की जाए तो बेहतरीन प्लास्टिक यूज़ किया गया है। इस प्राइस रेंज के हिसाब से इसके अंदर मटेरियल क्वालिटी जो है बहुत बेहतरीन दी गई है। हार्ड प्लास्टिक है, ऑब्वियसली मैनुअल आपको विंडो रोलिंग दी गई है, दो आपको पावर विंडो मिलती है। पीछे की रियर स्पेस का अगर बात की जाए तो आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलते हैं। और थाई स्पॉट की बात करें तो थाई स्पॉट हम इसका पहले देख लेते हैं। थाई स्पॉट मारुति की गाड़ियों का लगभग बेहतर ही आता है, इसका भी बेहतर है। तीन जनों की बात करें बैठकर, और तीन जने जो हैं हाँ बैठ सकते हैं, एक बच्चा बीच में बैठ सकता है, दो अडल्ट भी बैठ सकते हैं। पीछे की बात करें तो यहाँ पर आपको पार्सल ट्रे दी गई है, यह आपको ग्रे पैनल दिया गया है, एक ग्रे पैनल आपको यहाँ पर भी दिया गया है। और देखो नी रूम आपको बेहतर मिलता है, लेग रूम भी आपको बेहतर मिलता है। अगर बात करें हम हेड रूम की तो हेड रूम भी आपको इसमें काफ़ी बेहतर मिलता है, और किसी भी गाड़ी के मुकाबले, किसी भी कार के मुकाबले इस प्राइस रेंज में आपको बेहतरीन हेडरूम मिलता है। हम्प की बात करें तो हाँ हम्प है, पर ऐसा कुछ खास नहीं है, ऑलमोस्ट ना के बराबर ही हम्प आपको मिलता है। बीच में किसी भी प्रकार का आपको हेड आर्म रेस्ट नहीं मिलता है। डैशबोर्ड की बात की जाए तो ये इसका है डैशबोर्ड, जो कि बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइन किया गया है। पहले वाली अल्टो से मटेरियल क्वालिटी सबसे पहली बात वो बहुत अच्छी की बात यूज़ की गई है। फ्रंट डोर की बात करें तो फ्रंट डोर आपको आ, वैसे तो मैनुअल खुलता है, लेकिन अभी मैंने ये पहले से ओपन कर रखा है। फ्रंट जो इसकी ओपनिंग है वो इतनी होती है, 90 डिग्री तो नहीं पर ऑलमोस्ट 90 डिग्री हो जाती है। और अगर बात करें इसके डोर ट्रिम की तो डोर ट्रिम में आपको एक वाटर होल्डर मिलता है, कुछ स्पेस यहाँ पे मिलता है, कॉइन रखने की जगह मिलती है वही नॉर्मल जो होता है, और एक आपको स्पीकर ग्रिल मिलती है। ये आपको ओ आर बी एम के कंट्रोल्स मिलते हैं जो कि मैनुअल है। ड्राइवर सीट की कंफर्ट की बात की जाए थाई सपोर्ट की, तो थाई सपोर्ट बेहतर है। और ये इसके पेडल्स हैं, और यहाँ पे आपको हेडलाइट के बटन दिए गए हैं। चलिए बैठते हैं इसके अंदर और करते हैं पहले हम कार को ऑन, और फिर देखते हैं आगे की कहानी। गाड़ी को कर लेते हैं हम ऑन। गाड़ी ऑन करने के लिए आपको यहाँ पर चाबी लगाने के लिए यहाँ पर स्पेस दिया गया है, चाबी को लगाते हैं और गाड़ी को करते हैं ऑन। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है ना इसका वो पूरी तरीके से आपको डिजिटल मिलता है, देखते जाइए अभी आप। बीच में आपको एक एम I D मिलती है, पूरी तरीके से आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है। ये जो है इसका पावर स्टीयरिंग, इसके अंदर आपको पावर सॉरी जो स्टीयरिंग में आपको कंट्रोल मिलते हैं ये आपको मिलते हैं म्यूजिक सिस्टम के, या आपको फ़ोन उठाने और काटने के, बाकी सब वॉइस असिस्टेंट के आपको इसके अंदर बटन मिलते हैं। ये आपको वाइपर का कंट्रोल मिलता है, ये आपको मिलता है हेडलाइट का कंट्रोल, ये आपको इधर एसी वेंट दिया गया है। मटेरियल जो है वही हार्ड प्लास्टिक है, पर ये जो ना पहले वाली जो थी ना कार जो अल्टो थी उसके मुकाबले और इसके मुकाबले इसका जो मटेरियल क्वालिटी है वो बेहतर है, डिज़ाइन बेहतर दिया गया है। और यहाँ पर आपको एक चार्जिंग सॉकेट मिलता है, यहाँ पर आपको एक यूएसबी मिलता है और ऑक्स का भी बटन मिलता है। यहाँ पर आपको कुछ स्पेस मिलता है, वाटर होल्डर मिलता है। और यह है इसका फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन। और यह है यहाँ पर कुछ स्पेस दिया गया है। ये इसका है पार्किंग ब्रेक।
यह है इसका म्यूजिक सिस्टम। म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो इसका जो रिस्पॉन्स है वो आपको आ, बेहतर मिलता है, पहले से काफ़ी बेहतर मिलता है किसी भी और कार से। और या आप यहाँ से इसको चाहें तो बंद भी कर सकते हैं रात के समय और फिर से इसको शुरू भी कर सकते हैं। इसका जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी बेहतर है और इसके जो टच रिस्पॉन्स बाकी जो है वो भी काफ़ी बेहतर है। और यहाँ से आप म्यूट कर सकते हो। ये आपको हैजार्ड लैंप का ऑप्शन मिलता है। ये जो आपको पावर विंडो है ना दोनों तरफ की, उसके बटन जो है आपको यहाँ पे दिए गए हैं। बाहर सॉरी डोर पे नहीं मिलते, आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इसके अलावा ये इसका ग्लव बॉक्स है जो कि सफिशेंट है, बहुत बड़ा नहीं है पर सफिशेंट है। और ये कूल्ड है, ऐसे नॉर्मल नहीं है। यहाँ पर आपको एयरबैग मिलता है। इस तरफ आपको मिरर नहीं दिया गया है, मिरर आपको इस तरफ भी नहीं दिया गया है। और ये इसकी जो लाइट है जो कि ऑब्वियसली हेलोजन लैंप है, ये आपको ग्रेप हैंडल दिया गया, ग्रेप हैंडल आपको इस तरफ नहीं मिलता है। एयरबैग आपको मिलते हैं, इसके अंदर दो एयरबैग मिलते हैं, एक आपको यहाँ पे मिलता है, एक एयरबैग आपको यहाँ पे मिलता है। अब आपको इसका इंजन लीड दिखा देते हैं, इंजन के अंदर आपको क्या मिलता है। चलिए इंजन देखते हैं। और ये इसका इंजन है जो कि थ्री सिलेंडर है और एक हज़ार सीसी का आपको इंजन मिलता है। जो आपको माइलेज की बात की जाए तो माइलेज आपको इसके अंदर चौबीस पॉइंट या चौबीस से ज़्यादा मिल जाता है, चौबीस पॉइंट नब्बे के आसपास इसको आपका अंदर माइलेज मिलता है, बेहतरीन माइलेज के साथ। क्योंकि जो मारुति की जो गाड़ियाँ होती है वो माइलेज के लिए ही सबसे ज़्यादा जानी जाती है। इसके अंदर आपको माइलेज बहुत बेहतर मिलता है। सेफ्टी के अंदर अगर बात करें तो आपको इसके अंदर two two airbag, A B S plus E B D और रिवर्स पार्किंग सेंसर आपको दिए गए हैं। चलिए गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, और ये हो गई स्टार्ट। और अभी चलिए देखते हैं इसको चलाकर कैसी ये चलती है। इंजन की बात की जाए तो इंजन में पंच काफ़ी अच्छा है, ऐसा नहीं है कि इंजन आपको ऐसे लेगी लगेगा, लेकिन नहीं है, बिल्कुल आपको पंच लगेगा इसके अंदर। और <clears throat> सस्पेंशन की बात की जाए तो सस्पेंशन जो है इसका बेहतर है, पहले से काफ़ी बेहतर है। मारुति की और भी गाड़ियाँ हैं उनसे काफ़ी मुझे बेहतर लगा, जो पहले की जो अल्टो थी उससे बेहतर लगा, और और जो दूसरी गाड़ियाँ हैं जो पुरानी थी उनसे बेहतर लगा मुझे। और जो स्टीयरिंग रिस्पॉन्स है वो भी अच्छा है। स्टीयरिंग पता नहीं क्यों ऐसे वापस आ नहीं रहा है, लेकिन शायद इसमें कुछ होगा नहीं, पर स्टीयरिंग जो है इसका वो भी काफ़ी लाइट है, काफ़ी बेहतर है। तो बस इतना ही था आज की वीडियो के लिए। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कोई बात अगर आपको मन में हो, और वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी और बेहतरीन वीडियो देखने के लिए।